हेलो फ्रेंड्स, अभी हम लोग बात करने जा रहे हैं India Middle East Europe economic corridor के बारे में। अब ये काफ़ी चर्चा में रहा है बीच में, क्योंकि जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन हमारे देश यानी भारत की राजधानी दिल्ली में इसको आयोजन किया गया और वहाँ पे एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया गया। साइन किया गया India, USA, Saudi Arab, European Union, UAE, France, Germany, Italy, इन सब के बीच में एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया गया। उसका मेन मकसद था कि एक एस्टेब्लिश करना, एक ऐसा स्थापित करना है नेटवर्क जो कि India और मिडिल ईस्ट और यूरोप को आपस में कनेक्ट किया जाए, यानी India Middle East Europe economic corridor को डेवलप करने के लिए, उसको एस्टेब्लिश करने के लिए जी ट्वेंटी समिट का जो बैठक दिल्ली में आयोजन किया गया था उसमें मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग इन सारे देशों के बीच में साइन किया गया। India Middle East Europe economic corridor एक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है जिसका कि मुख्य मकसद है कि कनेक्टिविटी को क्रिएट करना। और कनेक्टिविटी कैसे होगा? रेल के माध्यम से, शिप यानी समुद्र के माध्यम से, एनर्जी केबल के माध्यम से और डाटा लिंक के माध्यम से। इन सारे माध्यम के द्वारा India के साथ मिडिल ईस्ट और यूरोप आपस में कनेक्टेड होंगे। इसमें जो participating कंट्रीज हैं वह है India, Saudi Arab, UAE, France, Germany, Italy, USA, European Union, इतने सारे देश हैं। इसके आगे हम लोग नेटवर्क की बात करें तो नेटवर्क कुछ इस तरह से है। India से अगर हम लोग इसको कनेक्ट करें तो इसको मुंबई से अगर हम लोग जोड़ते हैं, शिप के थ्रू चला आएगा, ये हमारा चला आएगा मिडिल ईस्ट में। उसके बाद में फिर हमारा इस कॉरिडोर के थ्रू चला जाएगा यूरोपियन कंट्रीज में। तो इस तरह से एक कनेक्टिविटी को बनाया गया है, यानी ईस्टर्न कॉरिडोर जो है India से अरबियन गल्फ को कनेक्ट करता है, ईस्ट कॉरिडोर India और अरबियन गल्फ, ठीक है, उसको कनेक्ट करता है, और अरबियन गल्फ को यूरोप से कनेक्ट करता है नॉर्दर्न कॉरिडोर। तो इस तरह से ये दो कॉरिडोर को आपस में मिला के ये बनाया गया है I M E E, India Middle East Europe economic corridor. तो मेन मकसद है कि India का हमारा कनेक्टिविटी अरबियन कंट्री से हो जाएगा और अरबियन को हो जाएगा यूरोप से। इस तरह से आपस में सब कनेक्टेड हो जाएंगे। इससे India को फ़ायदा क्या होगा? तो India को फ़ायदा होगा कि फूड सिक्योरिटी हमारा काफ़ी बढ़ेगा, रीजनल सप्लाई चेन, हमारा जो क्षेत्रीय जो सप्लाई चेन है उसमें काफ़ी वृद्धि होगा, ट्रेड आसानी से किया जा सकेगा, इन्वायरमेंटल कंसिडरेशन होगा, मतलब इन्वायरमेंट को लेके कई सारे डिसीजंस लिए जा सकते हैं सारी कंट्रीज मिलकर, इकोनॉमिक कोहेशन, आपस में इकोनॉमिक का भी स्थिति काफ़ी अच्छा बदलेगा, बड़ा इकोनॉमिक बनाने का सब कोशिश करेगा, जॉब क्रिएशन होगा और ग्रीन हाउस गैस का इमिशन भी कम होगा, क्योंकि हम लोग अब एक अलग नेटवर्क यानी एक सीधा सीधी नेटवर्क शॉर्टकट रूट से हम लोग क्रॉस करेंगे। दूसरा देखें India का फायदा होगा कि एक रिलायबल क्रॉस बॉर्डर होगा जिसमें कि शिप से रेल ये सब माध्यम के थ्रू ट्रांजिट नेटवर्क होगा, जिसमें कि India को European Union, UAE, Saudi Arab, Jordan, Israel ये सब देशों से कनेक्टिविटी बढ़ जाएगी, जिसकी वजह से कई सारे कल्चरल ट्रांसफॉर्म होगा, कई सारे बेनिफिट होगा, स्ट्रेटेजिक भी बहुत सारे बेनिफिट्स होंगे।
ये एक और चीज़ India के लिए फ़ायदा है कि India को एक ऐसा प्लेटफॉर्म दे रहा है जहाँ पे अपना India काफ़ी क्रूशियल रोल निभा सकता है। किसमें? ग्लोबल कॉमर्स में, वैश्विक अर्थव्यवस्था में India का बहुत क्रूशियल रोल हो सकता है। डिजिटल कम्युनिकेशन काफ़ी तेज़ी से बढ़ सकता है, एनर्जी नेटवर्क, ये सब में India का काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका होगा। और नेक्स्ट स्टेप वो है कि India जो है China का जो है belt and road initiative BRI, जो India और Middle East Europe corridor है यानी IMEC जो है, ये कहा जा सकता है कि China का जो बॉर्डर रोड इनिशिएटिव है, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है, उसका एक काउंटर के रूप में हम लोग देख सकते हैं। स्ट्रेटेजिकली काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो ये हमारा वो भी हो गया। और दूसरा है ज्योग्राफिकल एडवांटेजेस। चूँकि India एक ऐसा पोजीशन पे है जहाँ पे कि ट्रेड रूट के साथ आपस में India जोड़ेगा, जिसमें कि साउथ ईस्ट एशिया और गल्फ, वेस्ट एशिया और यूरोप, इन सारे देशों के साथ, इन सारे एरियाज के साथ India का ट्रेड काफ़ी तेज़ी से बढ़ सकता है। तो ज्योग्राफिकल एडवांटेज भी है इसका। ज्योग्राफिकल और भी कई सारे बेनिफिट्स है, स्पेशली, स्पेशली स्ट्रेटेजिकली। तो उन सारे माध्यम के थ्रू भी India का काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। इसके अलावा इसके बारे में हम लोग और भी डिटेल्स से हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में हम लोग देखेंगे, लेकिन हम लोग इतना समझ लें कि जो India Europe जो हमारा इकोनॉमिक कॉरिडोर है यानी IMEC यानी India Middle East Europe corridor, ये हमारे लिए कितना बेनिफिट है और इसको कैसा ओरिजिन हुआ और इसका क्या मकसद है। तो thank you.